हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे PhonePe App से किसी भी bank account में Bank Account Number के थ्रू कैसे पैसे भेजे जाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम PhonePe App ओपन करेंगे और ये सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। उसके बाद टू अकाउंट्स ऊपर लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ अगर हमने पहले ही Bank Account Number ऐड किया होता तो ऐड लिस्ट दिखाता, तो हम ऐड Bank Account Number पर क्लिक करेंगे क्योंकि हम Bank Account Number ऐड करना है। तो सबसे पहले हम आईएफएससी कोड डालेंगे जिस भी bank account में हमें बैलेंस भेजना है। तो मान लिया हमने ये आईएफएससी कोड डाला, तो ये ब्रांच सर्च कर रहा है। तो ये ब्रांच पीएनबी bank है और इसकी ये ब्रांच है। उसके बाद Account Number डालेंगे जिस भी Account Number में हमें पैसे सेंड करने हैं। तो यहाँ Account Number हमने टाइप कर लिया है। उसके बाद कंफर्म Account Number, इस Account Number को हम दोबारा कंफर्म करेंगे यहाँ, या तो कॉपी कर लेंगे, कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देंगे, या फिर हम दोबारा इसे टाइप कर लेंगे। टाइप करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अगर कहीं मिस्टेक हो रही होगी तो ये कंफर्म हो जाएगा। तो फिर से हम इसे टाइप करेंगे Bank Account Number को। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है account होल्डर नेम, तो जिस भी बंदे को हम बैलेंस भेज रहे हैं उसका नेम लिखना है, मतलब account होल्डर जो account में नेम है उसके वही लिखना है हमें। तो जैसे हमने यहाँ पर लिख दिया सेवन इक्के और आगे लिखेंगे लिमिटेड। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है phone number, ये भी ऑप्शनल है, हम phone number उसका डालना चाहे तो डाल सकते हैं, और निक नेम ये भी ऑप्शनल है। उसके बाद नीचे कीबोर्ड में राइट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कंफर्म पर जाएँगे, कंफर्म पर इस पर क्लिक करेंगे तो ये कंफर्म हो रहा है और ये Bank account सक्सेसफुली ऊपर लिखा हुआ सेवन इक्का लिमिटेड और Account Number सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। अब हम इसमें बैलेंस भेजते हैं, कैसे अमाउंट सेंड किया जाता है। राइट पर क्लिक करेंगे और सेंड इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ upi पिन एंटर करेंगे और इस Bank account में सक्सेसफुली अमाउंट सेंड हो जाएगा। तो इस प्रकार हम PhonePe के थ्रू किसी भी Bank account में बैलेंस या पैसे भेज सकते हैं।